नमस्का सर, मेरा नाम है बीजे बल्डाम सरकार, मैं जैदुर का है स्कुल अबंग जूनियर कॉलेज गोर्णगर तालुका अरिजिन वोल डिस्टिक गोंदिया के कक्षा आटवी की छातरा हूँ मेरा बिशा है देनान दिन जिवनात गनिती वोपाए मैंने यहाँ माडल पूरे गनित के उपार डिपेंडेट सर आज कल दिखा जाए तो बच्चे ज़्यादातर गनित में कमजर होते हैं इसका पिछी का करन एक तो गनित का भई एफिर गनित समझ में नहीं आता एफिर गनि समद्धा चतर बूस समझ चतर बूस यह सब इसमें त्यार कर सकते हैं जैसी कि आयत कैसे बनाना है उम्हें आपके दिखाना चाहता हूं आयत के सम्मुक कोन सम्मुक कोन आज सम्मुक बुजा सरवंग्षम होते हैं सपोज यह अगर 40 सेंटिमेटर को हो ते भी 40 सेंटिमेटर को होना चाहिए अगर यह राइट एंगल रेक्टैंगल के समूख कोन सर्मंक्षम होते हैं और सभीक और कम आप 90 डिग्र का ऊंगल के एँ veloc. 10-500 होते हैं और तीन उते हैं रट अंगल में ये דगी का होता है और रड़ीन होता है और रदों को दोन कौन मिलकर ने कि रड़ीन का कि चॉने कर में को ऐसा हो से एक्षे सब टिकार मेंहीं उसके बाद समानता चुतुरभुस काइसे होता है मैं आपके कर दिखाना चाहता हूं समांत्रा चुतुरविश के अ कि सम्मुक कि सम्मुक बुजा और समुक कोन सरवांग्शम होते हैं अगर इसका कि 70 है तो इसका भी 70 होना चाहिए है कि यह का सत्तर है है सत्तर और सत्र एरे दोनों कौन को मिलाकर 180 degree का होना चाहिए अगर यह 70 है तो यह 110 degree का होना चाहिए यह होगा 110 यह होगा 110 degree यह होगा टोटल होता है 370 degree का measurement सपोज किसी विद्धर्ति को अगर पूछा जाए कि आयत के डाइगरम कैसे होता है तो उन बिद्दर्ति के दिमाग में गुं ते रहता है कि आयत के diagram कैसे होती है और इसके definition कैसे होती है अगर उन बिद्दर्ति को इस model द्वारा पढ़ा जाये उन बिद्र्ति को अधिक सधिक दिनों तक धन्मे रह सकता है और जल्दी समझ सकते है जल्दी समझ सकते हैं इसको उपयोग बिद्दर्थी भी समझ